Good morning students. आपने कल मैरीगोल्ड में किया तो आज आप हम यहाँ पे करेंगे English की वर्कबुक में करेंगे। यहाँ पे देखिए match the pictures with the words words के साथ ये मैच करवाने हैं पिक्चर। तो यहाँ पे सबसे पहले है वो क्या कर रहा है? रन कर रहा है। तो यहाँ पे आएगा ये रन। फिर सेकंड है स्टैंड स्टैंड मतलब खड़ा होना और ये लास्ट है सिट सिट मतलब बैठना। तो आपको ऐसे मैच करवाना है पिक्चर के साथ। फिर सेकंड है जंप कर रहा है ये तो ये रहा जंप। फिर यहाँ पे स्किप स्किप कर रही है ये लड़की तो ये रहा और वॉक तो ये बॉय वॉक कर रहा है तो ये हुआ। फिर नेक्स्ट है, सबसे पहले वो क्या कर रही है? डांस तो ये रहा डांस। फिर यहाँ पे ये सिंग कर रहा है, सिंग मतलब गाना तो ये बॉय और ये क्लैपिंग कर रहा है तो ये हुआ क्लैप। फिर यहाँ पे हमारा जो ये पेज है नेक्स्ट, उस पे यहाँ पे देखिए, हाँ सबसे पहले है वो यहाँ पे वो लड़की क्या कर रही है देखिए, तो वो लड़की यहाँ पे क्लोज कर रही है तो बंद कर रही है वो। फिर वहाँ पे ये पुश, तो ये सेकंड वाला है वो ओपन कर रहा है तो ये हुआ ओपन, और ये लास्ट वाला है वो पुश मतलब वो धक्का दे रही है। फिर उसके नीचे सबसे पहले है वो क्या है, तो वो एक बैग खींच के जा रहा है तो उसे कहेंगे पुल। फिर ये यहाँ पे क्या कर रहा है तो ईट मतलब खाना खा रहा है, और लास्ट में है ये ड्रिंक कर रही है। फिर उसके बाद आ रहा है सबसे पहले वो क्या कर रही है लड़की, ये गर्ल कर रही है कट, तो ये हुआ कट। फिर ये कुछ लिख रहा है तो ये हुआ राइट, और यहाँ पे ये बॉल कैच कर रहा है तो ये हुआ कैच। हाँ अभी सबसे पहले इसमें क्या कर रहा है, वो कर रहा है थ्रो, बॉल को थ्रो कर रहा है तो ये हुआ थ्रो। फिर यहाँ पे किक, ये रहा किक, बॉल को किक कर रहा है, और लास्ट में है वो क्या कर रही है, रीड कर रही है। तो ये आपका नेक्स्ट पेज हुआ। फिर उसके बाद आपका ये पेज आएगा। हाँ इसमें आज आपने सीखा, जैसे कि मैंने आपको बोला था कि एक आप वीडियो भेजेंगे। एक आप बकेट लेंगे, उसमें पानी डालेंगे तो कौन सी चीज़ फ्लोट कर रही है और कौन सी चीज़ सिंक कर रही है। तो तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे लिखा हुआ है tick mark the right things that will float on the water. तो इनमें से आपको टिक करना है जो चीज़ें हैं वो पानी पे तैरती हैं उसमें। तो जैसे पत्ता, तो पत्ता आपको पता है क्या करता है पत्ता, तो पत्ता लीफ है वो तैरता है। फिर स्पून, तो स्पून भी ये प्लास्टिक की है तो वो भी यहाँ पे क्या करती है, फ्लोट करती है, तो इसमें भी राइट आएगा। फिर मार्बल, तो नहीं, मार्बल वहाँ पे पानी में डूब जाती है। बॉल, फिर की भी पानी में डूब जाती है, पेपर उसके ऊपर फ्लोट करता है। फिर यहाँ पे कॉइन, कॉइन है ये, कॉइन भी पानी में डूब जाता है। फेदर वो फ्लोट करता है, स्ट्रो फ्लोट करती है, एप्पल पानी में डूब जाता है, पेंसिल फ्लोट करती है, फिर विसल है जो वो पानी में डूब जाती है, बलून है वो फ्लोट करता है, रिबन है वो भी फ्लोट करती है, और शू, शू पानी में डूब जाता है। तो यहाँ पे भी जो जो पानी पे तैरते हैं उसमें आपको राइट करना है। फिर है नेक्स्ट पेज, तो ये भी आपको पता है यहाँ पे क्या करना है, लुक एंड ड्रॉ। तो यहाँ पे आप इसको देख देख के यहाँ पे ये ऐसे ड्रॉ करेंगे। फिर नीचे के पेज में भी यहाँ पे ऐसे आपको ये जो आपको ये पैटर्न दी गई है वो पैटर्न आप यहाँ पे ड्रॉ करेंगे। तो ये पूरा पेज ऐसे करेंगे। और इसमें भी यहाँ पे भी देखिए, यहाँ पे भी आपको जो स्पेलिंग दिए गए, ये वर्ड्स दिए गए हैं जो वहाँ पे आप ये लिखेंगे, लेटर्स हैं ए बी सी डी वाले। तो यहाँ पे देखिए ये है सबसे दो आई, फिर जे, आई जे के एल। तो यहाँ पे भी आई जे के एल ये सब लिखेंगे। ये पूरा पेज आपको फिनिश करना है। फिर नेक्स्ट पेज में यहाँ पे इससे पहले हमने सिक्स तक को इसके फर्स्ट यूनिट में किया था, तो यहाँ पे भी आप क्या लिखेंगे, काउंट एंड राइट। तो इसको पहले आप काउंट करेंगे one two three four five six seven. तो यहाँ पे आपको सब में क्या लिखना है, सेवन। फिर ये one two three four five six seven eight, तो यहाँ पे आप लिखेंगे सब में एट। आया समझ में? ऐसे आपको काउंट करते जाना है और यहाँ पे लिखते जाना है। फिर यहाँ पे है राइट वन टू टेन, तो यहाँ पे वन दिया गया है, यहाँ two three four five six seven eight nine और ये हुआ टेन। आपको इससे पहले मैंने एक बार टेस्ट ली थी, उसमें भी वन टू टेन के स्पेलिंग थे। तो यहाँ पे भी देखिए वन टू टेन के स्पेलिंग दिए गए हैं। तो लुक लिसन एंड रिपीट, ये आप मेरे साथ ये रिपीट करेंगे। तो one two three four।
five six seven eight nine और ये हुआ टेन। ये आपको खाली ज़ोर से आपको बोलना है। फिर नेक्स्ट पेज है, वहाँ पे ये जो हमारा लास्ट पेज है, इसमें आपको क्या करना है, ये मैच करवाने हैं। जैसे यहाँ पे सबसे पहले क्या है तो ये है नाइन है, तो नाइन का स्पेलिंग ढूंढ के हमें उससे मैच करवाना है। फिर सेवन, तो सेवन का भी स्पेलिंग ढूंढ के मैच करवाना है। फिर ये है टेन, एट, थ्री, फाइव, फिर ये टू, फोर, वन और ये सिक्स। तो यहाँ पे ये आपको सब अच्छे से मैच करवाना है। तो ये आज का आपका इतना होमवर्क है, ये आपकी वर्कबुक में है। तो यहाँ से हमारा ये चैप्टर टू हो रहा है, वो फिनिश हो रहा है। तो ये आपको इतना फिनिश करना है। आगे एक स्टोरी के क्वेश्चन आंसर बाकी हैं, वो आपको मैं नेक्स्ट जब ये हमारा English का पीरियड होगा तब मैं आपको फिनिश करवा दूँगी। Thank you.